सबसे पहले गाइस video में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे लाइव प्रूफ आप देख सकते हो। इस एप्लीकेशन में हमने लोन अप्लाई किया था और यहाँ पे हमको जो है एक लाख चौबीस हजार रुपये का जो है लोन अप्रूवल मिला है। यहाँ पे हमारा ई एम आई देख सकते हो, यहाँ पे टर्न ओवर मंथ देख सकते हो और यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देख सकते हो। मतलब यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स आपको देखने को मिल गया होगा। अब गाइस यहाँ पे हम आप सबको बताना चाहेंगे कि ये चीज़ देखने के बाद आपके भी मन में ये बात आया होगा कि यहाँ पे हम लोन अप्लाई करेंगे और हमारा लोन जो है खटाक से यहाँ पे अप्रूव हो जाएगा, उस पैसे को हम अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। रियलिटी क्या होता है उसके बारे में पहले जानो। देखो, लोन अप्लाई करने के लिए जो है आप लोन अप्लाई करते हो, लेकिन लास्ट प्रोसेस तक जात जात आपका लोन एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है। ऐसे कई यूट्यूब के सब्सक्राइबर कमेंट करते हैं और उनके साथ जो है ऐसा ही होता है। तो देखिए यहाँ पर रीजन समझिए कि आपका लोन रिजेक्ट क्यों होता है। ये हर बार जरूरी नहीं है कि आपका सिबिल डाउन है उसी के चलते जो है आपका लोन रिजेक्ट होता है। देखिए अगर ऐसा रहता तो जो नया यूजर है वो कभी लोन अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे और उनका सिबिल कभी ग्रो हो ही नहीं पाएगा। यहाँ पे ये रीजन नहीं होता कि आपका सिबिल डाउन है इसी के चलते जो है आपका लोन रिजेक्ट हो जाता है। यहाँ पे ये भी चीज हो सकता है कि आपको सही तरीका पता नहीं होता है लोन अप्लाई करने का और आप लोन अप्लाई करते हो और आपका लोन रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे हम आपको यही बताने वाले हैं कि लोन अप्लाई करने से पहले जो है कंप्लीट चीजों को एक बार स्टेप बाय स्टेप देख लो, समझ लो, उसके बाद जो है आप सब लोन अप्लाई करो। क्योंकि अगर आप लोन अप्लाई करते हो और आप अपना पैन कार्ड डाल देते हो तो आपके पैन कार्ड पे जो है इंक्वायरी चला जाता है। मतलब आपको लोन मिले या नहीं मिले आपके पैन कार्ड पे जो है इंक्वायरी चला जाता है और वहां पे लोन रिजेक्ट बताता है। इसी के चलते जो है आप कोई दूसरा भी एप्लीकेशन में लोन ट्राई करते हो या बैंक में भी लोन ट्राई करते हो तो आपका लोन रिजेक्ट हो जाती है। क्योंकि अगर आप पैन कार्ड डाल रहे हैं और उस पर जो है लगातार लोन रिजेक्ट हो रहा है तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन में आप लोन अप्लाई करने जाते हो वो एप्लीकेशन पहले ही समझ जाता है कि इस पे जो है इतना लोन अप्लाई किया गया लेकिन एक भी अप्रूवल नहीं मिला, तो हम भी यहाँ पे लोन अप्रूव नहीं करेंगे। तो चलिए अब हम समझते हैं कि सही तरीका क्या होता है लोन अप्लाई करने का और लोन अप्लाई कैसे किया जाता है और लोन अप्लाई कौन कौन से एप्लीकेशन में आप कर सकते हो अगर आपका सिबिल एवरेज है या खराब है या आपका सिबिल बढ़िया है। देखिए ये एप्लीकेशन का नाम है पुणे वाला फाइन क्रॉप, जो कि इंस्टेंट आपको लोन प्रोवाइड करता है। ये हम नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे नीचे आपको कमेंट बॉक्स मिलेगा, वहां पे आप पढ़ोगे तो यहाँ पे कई ऐसे व्यूअर्स हैं जो कि लोन अप्लाई कर कर और लोन खटाक से अपने अकाउंट में ट्रांसफर किए हैं। तो चलो आपको video के डिस्क्रिप्शन में इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। फाइनली वहां पे क्लिक करके जो है इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जो है आप सबको ओपन पे क्लिक कर देना है। अब देखो जैसे ही आप ओपन करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। यहाँ पे गेट स्टार्ट का बटन मिलता है, गेट स्टार्ट पे क्लिक कर कर आपको आगे बढ़ जाना है। अब यहाँ पे सबसे पहले जो है आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाता है, डेट ऑफ बर्थ मांगा जाता है। देखो यहाँ पे ये चीज हम क्लियर कर दें, अगर आप किसी भी एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करने जाते हो तो आपके पास जो है मिनिमम डॉक्यूमेंट होना चाहिए। मिनिमम डॉक्यूमेंट में क्या आता है, सबसे पहले जो है आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है या सैलरी स्लिप है तो यहाँ पे कोई झंझट ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे हम आप सबको बता दें कि जो लोन अप्लाई करने जाते हैं उनके पास जो है सैलरी स्लिप, इनकम प्रूफ या I T R form होता ही नहीं है। तो उन लोगों को जो है यहाँ पे क्या करना चाहिए, देखिए अगर आपके अकाउंट में अच्छा खासा ट्रांजेक्शन है तो यहाँ पे नेट बैंकिंग के थ्रू जो है वहाँ पे लॉगिन होकर दिखाना होता है। ऐसे में इस video में देखने को मिल ही जाएगा, यहाँ पे जो है बिना income proof के हम लोन अप्लाई करके दिखाए हैं। तो अगर आप इस video को स्टेप बाय स्टेप वॉच करोगे तो आपको जो है यहाँ पे कंप्लीट बात समझ में आ ही जाएगा। तो फाइनली यहाँ पे जब है हम अपना मोबाइल नंबर फिल करते हैं, नीचे डेट ऑफ बर्थ फिल करके यहाँ पे तीन बॉक्स मिलता है, तीनों बॉक्स को टिक करेंगे और नीचे जो है गेट ओ टी पी का ऑप्शन मिलता है, हमारे जो मोबाइल नंबर फिल करेंगे उस पर ओ टी पी जाएगी, ओ टी पी डालकर यहाँ पे सबमिट कर लेंगे। ओ टी पी वेरीफाई करते हो उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। यहाँ पे जो है कुछ चीजों का परमिशन देना है। नीचे आपको जो है यहाँ पे एक बॉक्स मिलता है, इस बॉक्स को जो है टिक करना है और यहाँ पे जो है यस I agree का बटन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर कर आगे बढ़ जाना है। फाइनली यहाँ पे जो है अलाउ का बटन मांगता है, अलाउ पे क्लिक करोगे आपके सामने जो है यहाँ पे यस I agree का बटन फिर से मिलेगा, यहाँ पे जो है आप सबको अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब अलाउ पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे जो है इसका होम पेज इंटरफेस दिखा रहा है, यानी कि यहाँ से जो है आप अपना लोन अप्लाई कर ही सकते हो। यहाँ पे बिजनेस लोन भी ले सकते हो, यहाँ पे प्रोफेशनल लोन भी ले सकते हो और यहाँ पे प्री वन कार, मतलब अगर आपके पास पुराना कोई कार है तो उस पर भी जो है आप यहाँ पे लोन ले सकते हो। नीचे आप आते हो तो यहाँ पे जो है loan against property medical expenses पे भी जो है आप सबको लोन मिल जाता है। तो फाइनली इस video में हम बात करने वाले हैं पर्सनल लोन के बारे में। यहाँ पे जो है इंस्टेंट लोन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। फाइनली यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, उसके बाद हमारे सामने जो है एक नया पेज ओपन होती है पुणे वाले फाइन क्रॉप के नाम से और यहाँ पे जो है आप सबको अपना कंप्लीट डिटेल्स फिल करना होता है। सबसे पहले जो है आप सबसे यहाँ पे आपका पैन कार्ड का नंबर मांगा जाता है। यहाँ पे जो है आप सबको पैन कार्ड के ऊपर जो नाम दिया गया वो नाम आपको यहाँ पे फिल करना होता है। तो फाइनली यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर आप फिल करेंगे, यहाँ पे आप अपना नाम फिल करेंगे। उसके बाद जो है आपके पैन कार्ड के ऊपर जो आपका डेट ऑफ बर्थ दिया गया वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करेंगे, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद उसके बाद नीचे जो है आप सबको यहाँ पे अपना ईमेल I D fill करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल अदर्स। उसके बाद नीचे जो है यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप दिया गया। अब यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो है कुछ ऑप्शंस मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे जो है दो ऑप्शंस मिलता है, सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड। अब देखो कई लोग जो है यहीं पे गलती कर देते हैं। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हो तो यहाँ पे इजीली तरीका से जो है आप सैलरीड सेलेक्ट करोगे, ठीक है। अगर आपका खुद का बिजनेस होगा, शॉप होगा या आपके पास कुछ भी नहीं होगा तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करोगे, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे हम सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करेंगे और नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे जो है एड्रेस डिटेल्स मांगा जाता है। अब एड्रेस डिटेल्स यहाँ पे आपको क्या देना है, जो आपके आधार कार्ड पे डिटेल्स दिया है वो देना है या आपको करंट डिटेल्स देना है। तो यहाँ पे जो है आपको करंट डिटेल्स नहीं मांगा जा रहा है, मतलब यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड पे जो एड्रेस दिया गया वो एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे जो है address line one, address line two, pin code, city, state आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। और नीचे आते हो तो यहाँ पे सबमिट का बटन मिलता है, सबमिट पे क्लिक करना है। अब फाइनली आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे फेसिंग क्रेडिट रिपोर्ट दिया जा रहा है, मतलब यहाँ पे जब आप सबको कुछ देर वेट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो फॉर्म है उसका फेसिंग किया जा रहा है। फेसिंग करने के बाद आपके सामने जो है एक मैसेज आएगा जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है।
मैसेज आने के बाद जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि सात दिन के अंदर आपको यहाँ पे फाइनल रिपोर्ट मिलेगा। लेकिन यहाँ पे देखेंगे you are eligible for a यहाँ पे लोन दिखा रहा है। तो यहाँ पे आपका लोन जो है अप्रूव हो गया, मतलब आपके पैन कार्ड के ऊपर जो है इतना रुपए का लोन दिखा रही है, एक लाख चौबीस हजार रुपया आपका लोन अप्रूव हो गया है। अब इस पैसे को अपने अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए भी जो है आप सबको कुछ प्रोसेस करना होता है, जैसे कि अकाउंट नंबर ऐड करना होता है, ई मैंडेट कंप्लीट करना होता है, के वाई सी कंप्लीट करना होता है। उसके बाद जो है इस पैसे को आप अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीट के वाई सी दिया गया और यहाँ पे एक्सेप्ट लोन ऑफर्स दिया गया, मतलब दो स्टेप को कंप्लीटली यहाँ पे फिल करना होगा। तो उसके लिए क्या करना है कि नीचे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है फिल एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, मतलब यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो जैसे ही हम अपना के वाई सी यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं, हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ रहा है। यहाँ पे लोन डिटेल्स दिखा रहा है, यहाँ पे लोन अमाउंट दिखा रहा है और यहाँ पे हमारा ई एम आई दिखा रहा है पैंसठ सौ छप्पन रुपया। यहाँ पे टर्न ओवर मंथ चौबीस मंथ दिखा रहा है और यहाँ पे इंटरेस्ट रेट जो है हमारा चौबीस परसेंट दिखा रहा है। मतलब यहाँ पे लगभग लगभग सारा जानकारी दे रहा है। उसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे जो है आपका account number, branch, I F S C code दे रहा है। मतलब यहाँ पे जो है आप अपने के Y C complete account add करने के बाद जैसे ही आप आगे बढ़ते हो पैसा ट्रांसफर करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं you have receive loan application, loan amount will be disbursal your next two hours. मतलब यहाँ पे दो घंटा के अंदर जो है आपके अकाउंट में इस पैसे को क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे हम आप सबको बताते हैं कि किसी किसी केस में क्या होता है कि लोन अमाउंट ट्रांसफर करने में लेट लग जाती है, मतलब सात दिन का भी टाइम लग सकता है। और किसी किसी केस में क्या होता है कि यहाँ पे लोन अप्लाई करते हो और दस मिनट के अंदर जो है खटाक से आपके अकाउंट में पैसा चली जाती है। तो यहाँ पे हम कुछ भी नहीं कर सकते, यहाँ पे दो घंटा के अंदर भी जा सकती है और एक सप्ताह के अंदर भी जा सकती है। तो फाइनली अब यहाँ पे ओवरऑल हम बात करें कि किसी एप्लीकेशन के अंदर आप लोन अप्लाई करने जाते हो तो वहाँ पे बेसिक चीज पे आपको ध्यान क्या देना होता है। देखिए बेसिक चीज वहाँ पे वही होता है जो आपका एम्प्लॉय टाइप आता है। मतलब अगर आप कोई बिजनेस करते होंगे तो बिजनेस का नाम देंगे और वहां पे जो है आप सबको चूज करना होता है कि बिजनेस में किस टाइप का आपका दुकान है, मतलब जो है आप सेलर हैं, मैनेजर है उसमें का, या आप उस दुकान का ओनर है, मतलब वहां पे जो है आप सबको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देना होता है। उसके बाद जो आपका मंथली इनकम होता है वो मंथली इनकम का प्रूफ दिखाना होता है। मतलब आप अपना पासबुक का फोटो वहां पे अपलोड कर सकते हो या नेट बैंकिंग के थ्रू लॉगिन होकर आप अपना अकाउंट दिखा दोगे। अगर आपके अकाउंट में अच्छा खासा ट्रांजेक्शन हुआ होगा मंथली बाई मंथली तो वहां पे इजी तरीका से आपका लोन अप्रूव हो जाती है। बेसिक चीज यही होता है और इसी चीज पे आपको ध्यान देना होता है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा और यहाँ पे क्लियरली आपको देखने को मिल गया होगा कि कैसे पुणे वाले फाइन क्रॉप में लोन अप्लाई किया जाता है। मिलेंगे हम आप सबसे नेक्स्ट video में, तब तक देखते रहिए Bestan Need. Bye bye, take care, have a good day.